तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइज अपनी बात को हम लोग सबसे पहले WWE Bad Blood 2024 से। तो भाई Bad Blood 2024 के लिए Multiple Matches आज मंडे नाइट रॉ के अंदर अनाउंस हो चुके हैं। नहीं करते हैं तो बिल्कुल नहीं करते हैं, करते हैं तो भाई एक साथ लाइन लगा देते हैं। कौन कौन से मैचेस अनाउंस करें मैं आपको बता देता हूँ। अपना Hell in a Cell match Bad Blood का मेन इवेंट हो चुका है announce, CM Punk versus Drew McIntyre. बहुत ही खतरनाक जबरदस्त पोस्टर है भाई, जिस तरीके से इन्होंने लाइटिंग यूज़ करी है मुझे बहुत पसंद आई है। ये फेस पे इन्होंने जो ग्लो दिया है वो फायर वाला ग्लो है, बहुत तगड़ा लग रहा है भाई। बाकी Bad Blood का मेन इवेंट है ये, तो डिजर्व भी करता है ऐसा पोस्टर। अच्छा लगा ये देख के। तो ये वाला मैच आज ऑफिशियली कंफर्म हो गया। Then confirm हुआ है Rhea Ripley and Liv Morgan का विमेंस चैंपियनशिप का मैच, एंड ये भी आपको Bad Blood में देखने को मिलेगा। एंड then official किया गया है Damian Priest and Finn Balor का Bad Blood का मैच। तो ये तीन मैचेस अनाउंस किए गए हैं Bad Blood के लिए, McIntyre versus Punk, Rhea Ripley versus Liv Morgan and Damian Priest versus Finn Balor. बहुत जल्दी हो गया। मुझे ये फिन बैलर को देख के वो डीमन वाली वाइब्स आ रही है, because ये थोड़ा थीम है ना Bad Blood का वैसा ही। तो ये है भाई तीन मैचेस Bad Blood के लिए जो कि कंफर्म हो चुके हैं। एक और मैच ऐड होगा I think इधर मंडे नाइट रॉ की साइड से, एंड then SmackDown की साइड से एक तो लेके जाएंगे यार एटलीस्ट, because ये सारे मैचेस मंडे नाइट रॉ से ही है। तो देखते हैं क्या होता है भाई। अभी के अकॉर्डिंग ये तीन मैचेस ऑफिशियली कंफर्म किए गए हैं। कैसा लग रहा है आपको कार्ड कमेंट करके बताना। अच्छा लग रहा है भाई मुझे तो, सही बताऊं ऑनेस्टली मुझे पसंद आ रहा है, because ये तीनों मेजर मैचेस हैं एंड तीनों के पीछे बहुत तगड़ी स्टोरी है, तो इसलिए I think एक अच्छा कार्ड है एटलीस्ट अभी तक। आगे देखते हैं क्या क्या होता है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं एक बहुत ही मेजर अपडेट के बारे में जो कि मंडे नाइट रॉ को ही लेके। तो भाई मंडे नाइट रॉ अब एक दो घंटे का शो होने वाला है। कल स्मैकडाउन की हम लोग बात कर रहे थे कि भाई क्या स्मैकडाउन दो घंटे से तीन घंटे का हो सकता है, अभी वो तो नहीं होने वाला है, लेकिन मंडे नाइट रॉ भाई तीन घंटे से दो घंटे जरूर जा चुकी है। मंडे नाइट रॉ को लेकर ऑफिशियल अनाउंसमेंट आ चुकी है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने खुद से अनाउंस करा, breaking, Monday Night Raw will be on USA Network from 8 PM Eastern to 10 PM Eastern starting on Monday October seventh and through the rest of 2024, culminating with the US Network finale on Monday December 30। तो यहाँ पे कहना है डब्ल्यू डब्ल्यू ई का खुद से अनाउंस करके कि मंडे नाइट रॉ सात अक्टूबर से उस वाले एपिसोड से सिर्फ दो घंटे का ही आपको देखने को मिलने वाला है। यानी कि जो तीन घंटे का शो होता है एट से लेके इलेवन ईस्टर तक, यानी इंडिया में सुबह साढ़े पाँच से साढ़े आठ, वो अब आपको साढ़े पाँच से साढ़े आठ नहीं बल्कि साढ़े पाँच से साढ़े सात तक ही देखने को मिलेगा, यानी कि वही स्मैकडाउन वाली टाइमिंग है। अब ऐसा क्यों है भाई, तो आपको मालूम है कि मंडे नाइट रॉ नेटफ्लिक्स पे जाने वाली है जनवरी के स्टार्टिंग से, बिल्कुल बिगिनिंग से। तो अभी इनका कॉन्ट्रैक्ट मंडे नाइट रॉ के साथ सितंबर में इसी टाइम खत्म होने वाला था, आज के एपिसोड के लिए खत्म हो चुका था मान लो, लेकिन इन्होंने एक टेम्पररी डील साइन करी है सिर्फ तीन महीने के लिए कि हम यूएस नेटवर्क पे भाई तीन महीने तक रख पाए मंडे नाइट रॉ को, उसके बाद हम नेटफ्लिक्स पे चले जाएंगे। तो इस टेम्पररी वाली डील के अंदर ही भाई इस चीज़ को मेंशन किया गया है। एंड यहाँ पे बताया गया कि मंडे नाइट रॉ दो घंटे ही चलेगी, यानी कि अक्टूबर सात से ये चीज़ चालू होने वाली है। सो I think सात अक्टूबर से आप देखोगे तो दो महीने, मुश्किल से दो महीने, Max to max I think सात से आठ एपिसोड है भाई मंडे नाइट रॉ के, जो कि आपको दो घंटे के देखने को मिलेंगे। अब देखना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू मैनेज कैसे करेगी बिकॉज़ रोस्टर बहुत ही ज़्यादा भयंकर इनका स्टैक्ड है। दो घंटे काफ़ी कम पड़ने वाले हैं एंड उसमें भी कमर्शियल है भाई तो मिला जुला के मान के चलो डेढ़ घंटे का शो, एक घंटे चालीस मिनट का शो। तो क्या सोचते हो आप कॉमेंट करके बताना। दो घंटे का शो टेम्पररी बेसिस पे डब्ल्यू डब्ल्यू होस्ट करने वाली है सात अक्टूबर से लेके तीस इकतीस दिसंबर तक, जो भी तीस दिसंबर तक इन्होंने मेंशन किया तो वही साल के एंड तक। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि जे ऊसो को लेके। तो भाई जे ऊसो आज जीत गए fatal four way number one contendership का मैच एंड अब वो आगे क्वालिफाई कर चुके हैं फेस करने के लिए ब्रॉन ब्रेकर को इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। अब ये चीज़ भाई काफ़ी ऑब्वियस हो गई थी, मतलब फेटल फोर वे मैच होने से पहले हमें पता था कि भाई जे ऊसो जीतने वाले हैं, जिस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू इंटरेक्शंस दिखा दी थी जे ऊसो एंड ब्रेकर के बीच में। अब आज ये मैच खत्म हो गया, जे ऊसो जीत गए, आगे जाके चैलेंज करेंगे मोस्ट लाइकली Bad Blood के अंदर ही ब्रॉन ब्रेकर को आईसी टाइटल के लिए। अब ऐसे में चलो ये तो होगा भाई, लेकिन लोगों को दिक्कत है जे ऊसो के जीतने से फेटल फोर वे मैच। अब आपको मालूम है भाई मैच के अंदर इलिया ड्रैगनो भी थे, पीट डन भी थे एंड ब्रॉन स्ट्रोमन भी थे, यानी कि ये मैच काफी स्टैक था विद जे ऊसो। अब ऐसे में भाई ये फेटल फोर वे मैच था, लोग चाहते थे यहाँ पे कि इस वाले मैच को इलिया ड्रैगनोव जीते। अब जहाँ भी इलिया ड्रैगनोव की बात आती है तो लोग बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं कि भाई ये बंदा किसी से नहीं हार सकता, ये ऐसा है। लेकिन जे ऊसो इनको शायद दूसरी बार हरा दिया भाई, इस बार फेटल फोर वे मैच के अंदर, एक बार सिंगल्स मैच के अंदर हरा चुके थे जे ऊसो। तो फिर से जे ऊसो को हेट मिलनी स्टार्ट हो चुकी है एंड सिर्फ यही एक रीजन नहीं है, बल्कि इस मैच के अंदर पीट डन भी थे, ब्रॉन स्ट्रोमन भी थे, तो लोगों को लगा था कि शायद मे भी एक पॉसिबिलिटी हो कि हमें पीट डन वर्सेस ब्रेकर देखने को मिले या इलिया ड्रैगनो वर्सेस ब्रेकर देखने को मिले, लेकिन अब वापस से Jey Uso versus Bron Breakker का मैच देखने को मिलेगा। अब रिजल्ट तो सबको पहले से ही मालूम है, मैच यहाँ पे लोग देखना चाहते हैं सिर्फ रेसलिंग के लिए, तो इसलिए लोग चाहते थे कि ब्रॉन ब्रेकर वर्सेस इलिया ड्रैगनो का मैच हो, लेकिन अब जे ऊसो जीत चुके हैं तो भाई ये ख्वाहिश ख्वाहिश ही बन के रह गई एंड इसलिए लोग गुस्सा हैं इस डिसीजन पे। मुझे तो भाई देखो ठीक है लगा, आई थिंक ठीक है आज जे ऊसो वर्सेस ब्रॉन ब्रेकर का मैच, आई थिंक पेपर पे मैच अच्छा साउंड करना चाहिए, तो ये अच्छा साउंड कर रहा है। बाकी इलिया ड्रैगनो को भी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, फॉर सो टाइम हो गया थोड़ा मेन रोस्टर पे आए हुए, तो अब डब्ल्यू डब्ल्यू को कुछ करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Logan Paul को लेके। Logan Paul रिस्पॉन्ड करते हैं गाइस Kevin Nash का। कल रात में मैं आपको बता रहा था कि Kevin Nash बहुत भड़के हुए दिखे हैं अपने शो के अंदर Logan Paul के ऊपर, कहते हैं कि ये बंदा क्यों है यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर एंड है तो इतना कमा क्यों रहा है, इतने सारे टैलेंट से जो इतना मेहनत करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, हाउस शोज अटेंड करते हैं, इधर उधर जाते हैं, लेकिन कम कमाते हैं। इधर वही Logan Paul को देख लो, ये कम अपीयर होता है, कम अपीयरेंस देता है, हाउस शोज वगैरह में भी नहीं जाता है, लेकिन फिर भी ये सालाना पाँच मिलियन डॉलर क्यों कमा रहा है? ये चीज़ बिल्कुल नहीं पसंद आई है Kevin Nash को। हालांकि ये चीज़ मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल सेंस नहीं बनाती है, क्योंकि बहुत अलग फील्ड है, Logan Paul को इसलिए साइन करा है डब्ल्यू डब्ल्यू ने बिकॉज वो एक सेलिब्रिटी पहले से ही थे।
तो वो एक बहुत मेजर डिफरेंस है। लेकिन फिर भी ऐसा Kevin Nash कहते हैं। तो इसके ऊपर भाई अपना रिस्पॉन्स देते हैं Logan Paul, अपने ट्विटर अकाउंट पे एक वीडियो पोस्ट करते हैं। एंड क्या कहते हैं मैं आपको बता दूं, वीडियो के अंदर कहते हैं कि भाई कोई एक ओल्ड मैन है जो कि बहुत ही ज़्यादा इस चीज़ पर भड़क चुका है कि मैं उससे भी ज़्यादा कमा रहा हूँ एंड मैं उससे ज़्यादा टैलेंटेड भी हूँ। कहते हैं कि तुम मुझे बोल रहे हो कि मैं इस चीज़ को फुल टाइम नहीं करता, पार्ट टाइमर और फिर भी इतना कमा रहा हूँ, तो सोचो जब मैं फुल टाइम करने लगूंगा तब मैं क्या करूँगा। जिन बॉयज़ की तुम बात कर रहे हो कि boys in the locker room, जो भी जिनकी बात कर रहे हो, मैं उनसे अभी ज़्यादा टैलेंटेड हूँ। तो अगर मैं इस चीज़ को फुल टाइम करने लगूंगा फुल डिवोशन के साथ में, तो सोचो मैं उनको कहाँ पीछे छोड़ दूंगा। तो तुम्हें तो मेरे लिए वो होना चाहिए कि हाँ मेरा एहसान मानना चाहिए, ग्रेटफुल होना चाहिए कि भाई ये उनकी लाइफ को बर्बाद नहीं कर रहा है फुल टाइम हो गया, यानी कि उनको भी मौका दे रहा है। Because अगर मैं फुल टाइमर बन जाऊँगा तो then उन्हें मौका ही नहीं मिलेगा, ऐसा कहते हैं। एंड कहते हैं कि इसे ये भी मालूम है Kevin Nash को कि ये अपने टाइम में जितना फेमस नहीं था, जितना वो नहीं था, उससे ज़्यादा तो मैं ऑलरेडी हूँ, तो इसलिए वो कहीं ना कहीं मुझसे चिढ़ा हुआ है, ऐसा कहना है Logan Paul का। इनकी बातें भी सेंस बनाती हैं। अब आप किसको ज़्यादा जस्टिफाई करना चाहोगे, Logan Paul को या फिर Kevin Nash को, कमेंट करके बताना। मुझे लगता है यार दोनों की बातें सेंस बनाती है, लेकिन फिर Kevin Nash की ये बात मुझे समझ नहीं आती कि ये इतना क्यों कमा रहा है यार, ये तो वाहियात क्वेश्चन है यार, कोई भी कितना भी कमा रहा है भाई, क्या फ़र्क पड़ता है उससे। आप ये बोलो कि हाँ भाई इसको इतने मेजर मैचेस आप क्यों दे रहे हो, ये तो उतना एक्टिव भी नहीं रहता, ये चीज़ सेंस बनाती है। ये पैसे वाली बात I don't think sense बनाती है भाई, because अपने रास्ते को भी Logan Paul मेहनत करके ही बना के लेके आए यहाँ तक, तो मुझे लगता है कि अगर Logan Paul उतना अर्न करें तो वो डिजर्व करते हैं इस चीज़ को। खैर आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि स्मैकडाउन की व्यूअरशिप को लेके। तो भाई स्मैकडाउन की व्यूअरशिप निकल के सामने आ चुकी है एंड ये है इस साल की लोवेस्ट व्यूअरशिप, 2024 की लोवेस्ट व्यूअरशिप। कितनी आई है व्यूअरशिप भाई मैं आपको बता दूं, स्मैकडाउन की व्यूअरशिप रही है 1.770 मिलियन व्यूअर्स। ये वाला एपिसोड 2024 का लीस्ट व्यूड एपिसोड था भाई, पिछले वीक की व्यूअरशिप इससे ज़्यादा थी, इस वीक व्यूअरशिप दो लाख चौरासी हज़ार डाउन हो चुकी है, यानी कि दो लाख चौरासी हज़ार व्यूअर्स इस हफ्ते स्मैकडाउन को देखने ही नहीं आए। तो अब ऐसे में भाई 1.770 काफ़ी कम व्यूअरशिप है ये स्मैकडाउन के लिए आप स्पेशली देखोगे तो। एंड ये लास्ट एपिसोड था फॉक्स नेटवर्क पे, तो क्या उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ा? देखना होगा भाई यूएस नेटवर्क पे क्या गेन करते हैं। I think USA पे आएंगे भाई तब तो व्यूअरशिप आप एक्सपेक्ट करो कि एवरेज 1.8 1.9 हो जाएगी, 2 मिलियन भी मुश्किल से ही क्रॉस करेगी, मुझे ऐसा लगता है। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए बस यही सारी अपडेट्स थी। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की news updates time to time जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।